नगर निगम के द्वारा राजगाट पर बनाये गए नौनिर्मी शोदागरह पर मेंटेनेंस और साफ सफाई के नाम पर शोग के दासंसकार पर मिर्तिकों की परिजनों से 400-600 रुपे वसूला जा रहा है जिसके संबन में सपा महानगर अध्याज जालु इसलाम ने बताया कि राजगाट पर पहले से मौजूद बनाया गया शोदागरह में निशुलक शबों का दासंसकार कराया जाता है नगर निगम के अधिनियम उत्तर परदेश के अंसार किसी भी शुलक को लगाने के लिए नगर निगम एवं बोर्ट की सुईकृति लेनी अनिवार होती है लेक तो हम सभी लोग उसी घाट पर जल समाधी लेंगे इस मौके पर सपाफ पारशद, विशुजीत तिर पार्टी, मौहमद अक्तर, माला देवी एवं सभी सपाफ पारशद मौजूद रहे इस समाजवादी पार्टी के महानगरा ध्याज ज्यावल इसलाम ने कहा जाओ सभी सपारशद, माला ध्याज जनके पारशद, गेड़े इसलाम बाधों, ज्याश जालन सब्सक्राश पारशद, विर्वं हमने थेख्माद के लोग जाती है तब इस मामले को पार्टी के लोग हम लोग संधाज करने के लिए बाद हो जाए और तो दूसी बात है इसे यह सर्मान की बिलूजी है आप जनता से चार सवर्प के लास से लास से लास से लास से वचुलेंगे अगर को इस सफाई और सुधा की समस्या आ रहे है तो निगम पर निगम द्वारा एक बड़ा घिरलित काम किया गया है जो सौधागरे नया बनाया गया नगर्निगम गोरक पूर द्वारा उसमें नगर्निगम द्वारा बीना बोड़ और कारकारली के अनुमतीके से के बीना जो वहां दास संस्कार हो रहा है उस दास संस्कार में 400 रुपे से लगाए 600 रुपे का वसूली की जा रहा है इसे घीरड़ित कार की हम समाजवादी पार्टी के लोग कले शब्दों में निंदा करते हैं और इस लडाई को हम लोग आर पार करने का करने का काम करेंगे कि ये शुल्क समाब्त किया जाए और अगर नहीं समाब्त किसी बैस्ता में हो जाता है तो कम से कम शुल्क लगा जाए ताकि दास रंसकार के नाम पर जो वसूली हो रही है उस वसूली के नाम पर हम लोग किसी तरह का कोई काम बरदास्त नहीं करेंगे इसलिए नगर आयुद गोरकपूर को हम लोग एक ग्याबान देने का काम कर रहे हैं